इन लास्ट बिस दिन के अंदर तो धाइसो घंटे के हंदर हमने इस ते लेवास को ऐसे कर किया रैप अप किया प्लास पेसी में बिपर किया पहले प्लास थे गाज़ आम आकाश नीव वोचिंग आकाश टॉक्स आज के वीडियो में बात करने वाले है लास्ट 20 डेज रूटीं विच यू कन फॉलो तो गेट 90 प्लस माक्स इन यो आईसीएस 2020 क्या करना है क्या नहीं करना है कब लास्ट इनियस पकरना है कब नोट्स पकरना है एक दिन के अंदर कितना घंटे परना है हम सारे कुछ लेकर इस वीडियो के नहीं बात करेंगे ठीक है अगर तुम यार यह सारे चीज़ को फॉलो करते हो मैं दावे से कह सकता हूँ कि तुम कै जितने अभी माक्स क्यों ना आया था प्रीवोर्स में अगर तुम यह सारे रूटीं को सही से फॉलो करते हो तुम यह 90 प्लास माक्स स्कोर कर पाओगे तुम यह बहुत सारे इंपोर्टन चीज़ यह बोलने माला हो इसके अंदर वो तुम मिस कर जाओगो यह रूटीन को मैंने एकदम आईसी से के टाइम टेबिल के एकॉर्डिंग बनाया तो आई होब कि यह जितने वी चीज बोलूँगा इस विडियो के अंदर वह सारे कुछ यह तुमको अर बहुत ही implementable चीज होगा नमबर टू यह जो condition यह मैं इस वीडियो के अंदर पकड़ने वाला हो वह condition भी तुमको maintain करना है इं लास्ट बिज दिन के अंदर To achieve 90 plus marks, ठीक है? तो चलो यार, वीडियो को start करते हैं तो वीडियो स्चार्ट करने से पहले एक request चाहे जितने भी तुछ में बैच मेंट से है या फिर स्कूल मेंट से है सब्से यार यह वीडियो थोड़ा share करना है पाक यार उनको भी थोड़ा help मिले By watching this video तो, we have 10 subject in our ICAC, हम लोग यार 10 subject है, and हम इदर एक condition apply कर रहा है, कि हमको यार हर दिन में 10 घंटे करके पराई करना है, क्योंकि यार अभी सिर्फ 20 days, या फिर 25 days बचे है, ठीक है, number one, number two condition, यार मैं और एक condition पकर रहा हूँ, कि यार मैं 30 fast लेकर 24 तक तुम लोग का routine दे रहा हूँ या फिर इधर से कुछ ऐसा हो सकता है कि कुछ लोग जो वीडियो देख रहा हो अभी, वो कुछ लोग यार 31 को देखेंगे, कुछ लोग 1st February को देखेंगे, तो अपने हिसाब से 1 या फिर 2 दिन तुम जभी पीचे से यार इई वीडियो को देख रहा हो, उसके हिसाब से त इन ते भी अपने मैच करवा लेना, ठीक है, तो फर्स्ट अमवल यार हमको दिन में यार 4 सबजेक्ट परना ही है, अभी, ठीक है, और उपर से 10 अवर्स इस दिर, 10 गंटे यार सबको पराय करना है, अगर तुम या 90 प्लास एचीव करना चाते हो, तो ना, चाहे तुमको कि 31 को क्या क्या करना है, 31 को यार Physics, History, Mathematics and Literature, हम यार हर एक दिन में चार-चार सबजेक्ट दे रहे है, उससे जादा हम नहीं दे रहे है, अगर आप सही से देखोगे, तो मैं एक दिन में यार 5 भी सबजेक्ट दे सकते था, बट मैंने यार सिर्फ दे रहा हूँ यार 4 सबजे तो ऐसे करके यार 7-6 तक तुमको यार रोटीन या फिर ये शेडूल फॉलो करना है, तुम अपने हिसाब से यार ये टाइम टेविल बना सकते हो, बट जैसे है मैं बना के दिया, देखो यार फैले Physics, उसके बाद बाले दिना Chemistry, उसके बाद बाले दिना Biology, मैं ऐसे करके ची दिया, क्योंकि यार Maths एक ऐसा subject है, which you have to practice each and every day, otherwise you will not going to get good marks in this subject, Mathematics ठीक है, then we have here History, Physics, Literature and Mathematics, 4th के दिन हमको यार Biology, Geography, Language and Mathematics, ठीक है, 5th के दिन यार ऐसे यार तुमको यार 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 ये Biology होगा, ये Chemistry होगा, ये Physics होगा, ऐसे करके तुमारा यार ये Routine चलता रहेगा, ठीक ह और एक बात, जो Second Language है, उसको भी हमको ध्यान देना परेगा, Language and Second Language, Language is very important, because ICC में ये Main Marks करी करते है, plus तुमको ये Percentage में, तुमको Compulsory Percent में ये Language and Literature को भी लेना ही परेगा, so that's why Literature 1, Literature 2 and Literature 3, मैं 3 दिन दिया Literature के उपर पढ़ने के लिए, and Language को हम ये 2-3 दिन दिन दिया तुमको ये Language 2-3 दिन के अंदर, 2 दिन के अंदर भी ये जाधातर हो जाएगा, plus 3 दिन के अंदर सुरा जाधा time दे दिया, so हमको ये Routine, साथ से लेके 15 तारिक तक follow करना है, ठीक है, क्या करना है, साथ से लेके 15 तारिक तक, ये Routine follow करना है, जो ये अभी वीडियो को देख र कर रहा हूँ, इसलिए मैं ये Routine बना रहा हूँ, ठीक है, तो full syllabus you have to complete, in this, मतलब कि 30 तारिक से लेके 15 तारिक तक, चाहे तुम्हारा syllabus जितने भी ये बचे थे, वो complete करना पड़ेगा, accordingly जो Routine में ने दिया, उसके हिसाब से, ठीक है, नमबर टू, जो यार, आर्स के सब्जेक्ट है, जैसे कि यार, History, Literature, Geography, ये सब्जेक्ट को हमको यार, दिन में रठा मारना है, क्यों? क्योंकि यार, दिन में, ब्रेन जादा अच्छा रहता है, और हम अच्छे तरीक से इंटेक कर पाएंगा, and यार, and for them, जिनको यार, ल time table, तुमको यार, खतम हो जाना चाहिए, ठीक है, क्यों? क्यों कि यार, हम consider कर रहे है, तुम यार, 10 घंटा करके यार, पर रहे हो, तो यार, कितना घंटा हुआ, 16 एंटा, 16 घंटा, 16 घंटे के अंदर, तो तुमको यार, 16 दिन के अंदर, ये सारे चीज़ को यार, complete ये, फ हमको यार, literature, physics, geography, mathematics, ये, यार, तीन, ये, फिर, चारो subject करना है, क्यों करना है, क्यों करना है, क्योंकि अगर तुम ICC का time table देखोगा, तो तुमको यार, देखने को मिलेगा, कि यार, geography में यार, time बहुत कम है, and physics में भी यार, time बहुत कम है, history के, यार, दो, एक दिन के है, specimen paper करना, ये, जायर सी बात हो, तुमको करना ही पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि यार, math क्या बोला, her and each and everyday, you have to practice mathematics, ठीक है, so, यार, इसके अंदर हमको हो गया, तो कितना 30 गंटे के अंदर, हमको यार, ये, चारो subject को wrap-up करना, या फिर, तीनो subject को अच्छे से wrap-up करना है, ICC में time एकदम सा कम है, इस subject के ऊपर, ठीक है, so, now we come to last part of our subject, which is consist of, यार, 19th to 24th, 19th से 24th के अंदर, तुमको क्या करना है, 19th से 24th के अंदर, हमको यार, कितना days है, 6 days हुआ, 6 days के अंदर, यार, 6 days के अंदर, तुमको, यार, routine as usual, यार, मैंने पहले दिया, ये वाला routine, you have to follow this routine, ये routine तुमको follow करना पड़ेगा, भाया, same routine follow करेंगे, नहीं, same routine, अभी routine थोड़ा change होगा, routine तो यार, ये ही रहेगा, बट क्या change होगा, तुमको इसके अंदर, full revise करना है, हर एक chapter को, हर एक subject के, इदर, तुमने यार, syllabus को complete किया, या फिर wrap up कर दिया, अभी तुमको यार, वो एक subject को, किटीनी बार, एक से दो बार, ठीक है, and according to this time, पर I hope किया, छे दिन के अंदर, या फिर एक हपते के अंदर, तुम्हारा यार, ये, revision हो जाएगा, नमबर वान, नमबर टुए, मैंने जो notes दिया था, notes कौनको, हर इस subject के अपर दिया था, geography के अपर दिया था, number one, number two, margin definition के अपर दिया था, lead pressure के अपर दिया था, वो सारे notes, physics के अपर भी आनम मैं notes दिया था, तो वो सारे चीज़, उमको है notes परनी है, notes परनी है, full revision करनी है, of each and every chapter, plus, plus, तुमको, यार, करना है, last ten years, practice, यार, मैं नहीं बोल रहा हूँ, क्या, last ten years, खुझ से, यार, practice करने के लिए, last ten years, right now, it is very important, last ten years, उमको, यार, practice करना है, from now, या फिर, last six days के अंदर, मैं जादा कुछ नहीं दे रहा हूँ, plus, जो, यार, red pen से लिखा है, no specimen paper, मतलब अभी के लिए, कोई specimen paper, या, फिर, test paper, करने का जरूरत नहीं है, you will not going to do any specimen paper, और test, बढ़ अभी हम कुछ तिर, चीजे, revise करना है, हर एक chapter को, reverse करना है, last ten years, करना है, plus, या, जो, notes, मैं नहीं प्रोवाइट के 95% के ऊपर का notes, you have to reverse also those, so, 6 दिन के अंदर, हम लोगा, यार, ये full syllabus, हमने या, wrap up कर लिया, या, फिर, revise कर लिया, along with our notes, and along with our last ten years, आप में से जितने भी लोग, या, नए वीडियो को देख रहे, आप में से सोच रहे है, या, notes का मिलेगा, या, मैं हर एक notes, intently, या, मैं provide करके रखा हू, if you doesn't get that, just do one thing, या, या, चैनल पे चले या, प्ले लि and 60 hours, तो 200 गंटे के हंदर, हमने इस syllabus को ऐसे कर किया, wrap up किया, plus specimen paper किया, पहले, plus test paper किया, last May, then 10 years किया, and then, पूरे syllabus को हमने wrap up कर लिया, या, फिर, revise कर लिया, इस चीज के अदर, इस चीज के अदर, इस चीज के अदर, इस चीज के अदर, and तुम लोग को समझ में आया, and if you follow this time to be in a proper way, according to the conditions which I have already mentioned in the previous, तो तुमको यार, ये marks जरूर आएगा, क्यों नहीं आएगा, जरूर आएगा, you have to follow, you have to just follow only these things, ठीक है, so, तब तक के लिए चलते है, and if you have any doubt regarding this routine, तो ने को नीच ते कर कमेंट कर सकते हो, मैं हरे कमेंट परता हू, ठीक है, अब तक के लिए चलते सी या, have a good time, फिर मिलूँँगा नेक्स वीडियो में, गुडबाई